हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री rojgar yojana के बारे में। गाइस, इस योजना को शॉर्ट फॉर्म में pmegp yojana भी बोला जाता है। इस योजना में जो है आपको केंद्र सरकार की तरफ से आपको अपना जो है बिजनेस करने के लिए, आपको उद्योग बैठाने के लिए, सूक्ष्म उद्योग बैठाने के लिए आपको 10 लाख से लेकर 25 लाख तक का आपको वित्तीय सहायता प्रदान किया जाता है। और इसमें जो है आपको वित्तीय सहायता प्रदान किया जाता है और साथ ही साथ में इसमें आपको 35% तक का आपको सब्सिडी भी दिया जाता है। तो दोस्तों, आप ये सोचते हैं कि हम अपना एक छोटा सा सूक्ष्म उद्योग को ओपन करेंगे, खोलेंगे, अपने ग्रामीण को सेवा देंगे, तो ये योजना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। इसमें आपको सरकार की तरफ से 35% तक का आपको सब्सिडी भी दिया जाता है। तो इस वीडियो में इस योजना के बारे में आपको सारा डिटेल बताने वाला हूं और आपको इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, अप्लाई करने के बाद आपको क्या-क्या करना पड़ता है जिससे आपको इसका पैसा मिलता है, इन सभी के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, हम अपने पीसी स्क्रीन पे आ चुके हैं। आपको अच्छी तरीके से इस योजना के बारे में जानकारी देने के लिए हम अपने पीसी स्क्रीन पे आए हैं और ये जो है वो ऑफिशियली वेबसाइट है खादी इंडिया का, और यहीं से आपका जो है वो ऑनलाइन होता है इस योजना का। इस योजना के लिए रजिस्ट्रेशन होता है। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसके लिए अप्लाई कैसे करना है, इस वीडियो के लास्ट में अच्छी तरीके से बात करेंगे। पहले आपको इस योजना से रिलेटेड मैं आपको कुछ अच्छा सा आपको जानकारी दे देता हूं जो कि लिए, जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। तो गाइज, इसके लिए मैं आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक ब्लॉग का लिंक दिया हूं जिसमें अच्छी तरीके से समझाया गया है। मैं इसी का जो है यूज करूंगा, इसी से मैं आपको समझाने का आपको कोशिश करूंगा। तो गाइज, ये देख सकते हो मैं इसका जो वेबसाइट का लिंक दिया हुआ हूँ, तो इसमें आप देख सकते हैं इस योजना से रिलेटेड आपको दिया हुआ है प्रधानमंत्री रोजगार सृजन कार्यक्रम, जिसका मतलब होता है pmegp, जिसमें मिलेगा आपको 25 लाख तक का लोन और 35% तक अनुदान, जिसमें आपको पहले भी मैं आपको बताया था। तो गाइज, आपको जैसे नीचे आते हो तो इस योजना से रिलेटेड सारी जानकारी दिया हुआ है। तो देख सकते दिया हुआ है pmegp loan yojana 2022 देश के प्रधानमंत्री की तरफ से युवाओं को स्वरोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए एक योजना की शुरुआत की गई। इस योजना के तहत सूक्ष्म उद्योग को शुरुआत करने के लिए भारत सरकार की तरफ से उन्हें वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। तो अगर आप इस योजना के तहत लाभ प्राप्त करने का प्राप्त कर अपना खुद का काम शुरू करना चाहते हैं तो आपको नीचे में आपका सारा डिटेल दिया हुआ है। तो यहाँ पर दिया हुआ है अगर आप स्वरोजगार करना चाहते हैं, अपना बिजनेस ओपन करना चाहते हैं, तो अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आपको सरकार पैसा प्रोवाइड करेगी, जिसमें आपको 35% तक आपको अनुदान भी प्रोवाइड किया जाएगा। नीचे आते हैं तो आपको सारा डिटेल दिया गया है इस योजना से रिलेटेड। तो यहाँ पर जैसे आते हैं तो दिया हुआ है इस योजना के तहत नए सूक्ष्म उद्योग को शुरुआत करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जा रही है। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि आपको जो है सूक्ष्म उद्योग के लिए आपको ये जो वित्तीय प्रदान की जा रही है वित्तीय राशि, अगर आप सोच रहे हैं कि आपके पास कोई पुराना सा बिजनेस है, उसके, उसमें अगर आप इस पैसा को लगाएंगे तो ये उसमें आपको ये पैसा नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर दिया हुआ अधिकतम परियोजना लागत विनिर्माण क्षेत्र के लिए 25 लाख रुपये और सेवा क्षेत्र के लिए आपको 10 लाख रुपये, 10 लाख रुपये प्रोवाइड किया जाता है। सब्सिडी इसमें आपको 15% से लेकर 35% तक दिया जाता है। इसमें जो है आपके कैटेगरी पर भी निर्भर करता है। अगर आप S C, S T, O B C हैं तो आपको 35% सब्सिडी दिया जाता है। अगर आप जनरल हैं, जनरल कास्ट से आते हैं तो आपको 35% से आपको कम सब्सिडी दिया जाता है, लगभग आपको 20% आपको प्रोवाइड किया जाता है। नीचे आते तो यहाँ पर आपको दिया हुआ है लाभार्थी का, लाभार्थी का योगदान। तो इसमें आप, तो इसमें दिया हुआ है परियोजना लागत का 5 से लेकर 10% तक आपको अपना जो है वो लागत लगाना पड़ेगा। जैसे अगर आप कोई बिजनेस सोच रहे हैं हम कुछ उद्योग लगाएंगे और उसका लागत जो है वो लगभग 10 लाख रुपया है, तो उसमें आपको 5 से लेकर 10% तक इसमें आपका पैसा लगेगा। जैसे किसी का 10 लाख है तो उसमें आपको 10% 1 लाख होता है, तो उसमें आपका 1 लाख रुपया आपका लगेगा और आपका 9 लाख रुपया आपको सरकार की तरफ से इस योजना के रिलेटेड प्रोवाइड किया जाएगा। नीचे में आपको दिया हुआ है, सारा डिटेल दिया हुआ है, आप जैसे आप स्क्रॉल डाउन कीजिएगा तो यहाँ पर दिया हुआ है इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदक की उम्र 18 वर्ष से अधिक होना चाहिए। अगर आप इस योजना के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका उम्र 18 वर्ष से वो ज़्यादा होना चाहिए। और आप देख सकते दिया हुआ है स्वयं सहायता समूह एस सी जी का सदस्य। तो अगर आप स्वयं सहायता समूह से सदस्यता लिए हैं, आई मीन आप स्वयं सहायता समूह में आपकी फैमिली में कोई काम करता है, तो ये योजना आपके लिए काफ़ी ज़्यादा और इम्पोर्टेंट और आपके लिए काफ़ी बेनिफिशरी हो जाएगा। ये योजना आपके लिए बहुत जल्दी पास हो जाएगा। अब नीचे में दिया हुआ है विनिर्माण क्षेत्र में 10 लाख रुपया तथा सेवा क्षेत्र में 5 लाख रुपया की लागत वाली परियोजनाओं के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता 8वीं कक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए। तो अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन जो है वो 8वीं पास होना चाहिए। अदरवाइज अगर आप जो है इंटर पास की हैं तो आपको 25 लाख तक भी लोन मिल सकता है। अगर आप मिनिमम क्वालिफिकेशन 8वीं पास हैं तो आपको 10 लाख से ज़्यादा आपको अमाउंट यहाँ पर प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। अगर आप सरकारी कोई कोर्स किए हैं जैसे के वाई पी रहता है तो वो जो है आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद हो जाएगा। तो इसमें नीचे में देख सकते दिया हुआ है pmegp yojana की राष्ट्रीय नोडल एजेंसी खादी और ग्रामोद्योग आयोग है। इस योजना में ऋण सहायता हेतु पूर्णतः निःशुल्क आवेदन केवल ऑनलाइन माध्यम से किया जाता है, जो मैं आपको आगे दिखाऊंगा। अब नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको सारा डिटेल दिया हुआ है, आप एक, एक बार पढ़ सकते हैं। अब उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे लिंक प्रोवाइड किया जाता है, तो यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं क्लिक here पे क्लिक करके, और यहाँ से आप नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं जो कि हाल ही में हाल ही में पब्लिश किया गया है। तो डाउनलोड नोटिफिकेशन पे क्लिक कीजिएगा, क्लिक here पे तो आपके पास एक नोटिफिकेशन आएगा। देख सकते हैं ये पेपर कटिंग है जो कि कुछ दिन पहले यहाँ पर आपको प्रोवाइड किया गया है। इसमें जो मैं आपको सारा डिटेल बताया था वही आपको यहाँ पर वो दिया गया है, आप एक बार इसे पढ़ सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर देख सकते हैं वेबसाइट भी दिया गया है इसका।
तो अगर आप गांव से आते हैं तो आप जो है के वी आई सी की वेबसाइट से आप जो है वो अप्लाई करिएगा, और अगर आप शहर से आते हैं तो आप उद्यमी डॉट ओ आर जी की वेबसाइट से आप अप्लाई कीजिएगा। तो अप्लाई करने के लिए यहाँ पर दिया हुआ है फॉर ऑनलाइन अप्लाई, जिसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो एक नया वेबसाइट ओपन होता है। इस तरीके से आपको वेबसाइट ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको दिया गया है pmegp करके, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन दिया हुआ है pmegp पोर्टल का, तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद आपको जो ये आपको खादी इंडिया का देख सकते हैं ये ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। तो आपको सिंपल यहाँ पर दिया हुआ है नीचे में, यहाँ पर देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर इंडिविजुअल का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। एंड क्लिक करने के बाद ये जो है आपको एक फॉर्म ओपन होगा, तो इस फॉर्म को आपको फिल करना है, जो कि सिंपल फॉर्म है। यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डालना है, जो आधार कार्ड नाम आधार कार्ड नंबर डालना है, और यहाँ पर आपको अपना नेम और यहाँ पर आपका एजेंसी, तो एजेंसी में आप अगर गांव से आते हैं तो आप यहाँ पर के वी आई सी आप सिलेक्ट कीजिएगा और नीचे में आपको सारा डिटेल देना पड़ेगा। अदरवाइज मैं इस वीडियो में इस फॉर्म को फिल करके नहीं बता रहा हूँ, एक छोटा सा फॉर्म है, इसे फिल कर दीजिए। फिल जैसे करते हैं तो सेव एप्लीकेशन डाटा पे क्लिक कीजिएगा तो आपके पास एक रिसीविंग आता है, उस रिसीविंग को आपको जो निकाल के आपको अपने बैंक लेकर जाना होगा, वहाँ से आपको इसके बारे में सारा डिटेल लेना पड़ेगा। अदरवाइज मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये फॉर्म आप पहले नहीं फिल कीजिए, सबसे पहले आप अपने बैंक से मिलिए, आप बैंक में जाइए, वहाँ के अधिकारी से आप इस योजना से रिलेटेड आप पूछिए कि इस योजना से रिलेटेड मुझे जो है लोन लेना है तो इसके लिए मुझे क्या-क्या करना पड़ेगा, तो वो आपको सारा डिटेल जो है आपको प्रोवाइड कर देंगे कि आपको ये करना पड़ेगा। वहाँ पे आपको जो है प्रोजेक्ट वगैरह बनाने के लिए बोला जाएगा, तो आप बना के वहाँ पर दीजिएगा तो आपका वहाँ से जो है आपका वो लोन पास कराया जाएगा। तो इस फॉर्म फिल करने से अच्छा है आप एक बार बैंक से संपर्क कीजिए। अदरवाइज अगर आप बैंक से संपर्क नहीं करना चाहते हैं तो मैं आपको इस पेज का लिंक दे दिया हूँ वेबसाइट का, इस वेबसाइट का, तो आपको सिंपल दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो यहाँ से आते हैं तो यहाँ पर अपना आप स्टेट सेलेक्ट कीजिए, जैसे मैं यहाँ पर बिहार सेलेक्ट किया हूँ। उसके बाद आप सर्च पे क्लिक कीजिएगा, तो सर्च पे क्लिक करने के बाद आपके जो है तो आपके जो जितने भी है आपके बिहार में, जैसे मान लीजिए तो इस योजना से रिलेटेड जो एजेंसी है उसका आपको सारा यहाँ पर नंबर मिल जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर आपका के वी आई सी का है, डी आई सी का, के, के वी आई पी का, जितना भी एजेंसी इसमें लोन प्रोवाइड करता है उसका आपको सारा यहाँ पर आपको नंबर मिल जाएगा। और यहाँ पर आपका डिस्ट्रिक्ट भी दिख जाएगा। जैसे मान लीजिए अगर आप खगड़िया से आते हैं, मैं खगड़िया से आता हूँ, तो यहाँ पर देख सकते हैं खगड़िया का यहाँ पर ये नंबर प्रोवाइड किया गया है। तो आप इस नंबर पे कॉल करके आप जो है ईजिली जो है आप इससे इस योजना से रिलेटेड सारी जानकारी पूछ सकते हैं। तो भाई यही मैं आपको बताऊंगा लास्ट लास्ट में कि आप इस फॉर्म को पहले मत फिल कीजिए, या तो आप इस नंबर पे पहले कांटेक्ट कर लीजिए, किसी भी नंबर पर कॉल लगता है किसी भी डिस्ट्रिक्ट से, तो आप तो आप जो है अच्छी तरीके से बात कीजिए और इस योजना से रिलेटेड सारी जानकारी आप पूछ लीजिए। एंड जैसे आप पूछ लेते हैं तो आपको सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप, आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको लगता है कि हम इस फॉर्म को आपको अप्लाई करके बताएं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। जैसे ही एक या दो कमेंट भी आता है कि आप फॉर्म फिल करके बताइए, तो मैं एक डाटा तो मैं एक डाटा यहाँ पर कलेक्ट करूँगा, उसके बाद मैं इस फॉर्म को फिल करके आपको दिखा दूंगा। मेरे पास अभी कोई डाटा नहीं है, इसलिए मैं इस फॉर्म को अभी फिल नहीं कर रहा हूँ। तो सो आई होप आप समझ चुके होंगे प्रधानमंत्री rojgar yojana kya hai और इसमें आपको क्या-क्या लाभ मिलता है और इसके लिए आपको कैसे अप्लाई करना है, इसका क्या प्रोसीजर है और इसमें लोन कैसे पास होता है। सो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। देन पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो भाई मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।